Hello friends, welcome to my channel. और आज हम बनाएंगे पुरानी कुर्ती से ब्लाउज़ लहंगा के लिए या साड़ी के लिए, आप कैसे भी उसको यूज़ कर सकते हैं। कई बार हमारी इस तरह से देखिए हैवी सीक्वेंस वर्क में या कोई हैवी कढ़ाई वाली जो कुर्तियाँ हैं वो वैसे ही पड़ी रहती है, तो उनका यूज़ जो है हम इस तरह से कर सकते हैं। फिर से कुर्ती को हम जो है नया लुक दे के उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे देखिए मेरी वाली कुर्ती है तो इसमें ये लटकन भी लगी हुई है और इसका मैं बनाने वाली हूँ साड़ी के लिए ब्लाउज़। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं कुर्ती को क्या करूँगी, उल्टा कर लूँगी। इसमें हमें बस थोड़ा बहुत ही काम करना है और हमारा ब्लाउज़ बन जाएगा, क्योंकि अंदर इसमें लाइनिंग ऑलरेडी लगी हुई है, तो इसलिए पहले इसको उल्टा कर लेंगे और फिर अच्छे से सेट करके इसको हम फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको फोल्ड करना है। आप अच्छी तरह से सेट कर लें। तो ये देखिए कुर्ती को मैंने इस तरह से सेट किया है। तो सबसे पहले मेन तो देखिए ब्लाउज़ में, लहंगा के ब्लाउज़ या साड़ी के ब्लाउज़ में होती है प्लीट्स, लेकिन कुर्ती में हम जैसे जितनी प्लीट्स जो ब्लाउज़ में होती है उतनी तो नहीं डालेंगे, लेकिन आगे और पीछे वाले में हम इसमें नीचे जो है ना यहाँ पे प्लीट्स डाल सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें इसकी लंबाई रखनी है, लंबाई मार्जिन के साथ रखेंगे। ब्लाउज़ आपको कितना लंबा रखना है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं इसकी लेंथ। तो फोर्टीन जो है वो होता ही है, तो फोर्टीन अगर ये लेंथ मुझे चाहिए तो मैं ये सोलह इंच रख रही हूँ, क्योंकि यहाँ से मुझे ये फोल्ड करना है, यानी कि यहाँ से फोल्ड होगा, यहाँ तुरपाई होती है। अब यहाँ से हम पहले इसको कट कर लेंगे। और जैसे कि ये कुर्ती है तो कुर्ती जो है पूरी टाइट फिटिंग की नहीं होती है, इसमें काफ़ी ज़्यादा मार्जिन है। तो जब हम इसमें प्लीट्स डालेंगे ना तो नेचुरली वो अपने आप ही फिटिंग में आ जाएगी और हमें एक्स्ट्रा फिटिंग देने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और यहाँ पे देखिए दोनों साइड में हमने इधर जो है वो प्लीट्स डालने हैं। तो फिर से इसको हम वैसे ही डबल फोल्ड करके रख लेंगे। और यहाँ पे देखिए हमारी प्लेट्स आएगी, तो ये पूरा नाप के हम आसानी से बना सकते हैं। तो लटकन तो इसमें पहले से बनी हुई है, तो ब्लाउज़ में वैसे भी लटकन अच्छी लगती है। आप इसको ब्लाउज़ कह लीजिए या चोली, अगर इसको चोली के टाइप में बनाना तो आप थोड़ा सा लंबा रख सकते हैं। तो ये देखिए अब मैं आपको बताती हूँ कि प्लीट्स हम इसमें किस तरह से रखेंगे। तो यहाँ से देखिए नीचे से कमर से मैं ये ले रही हूँ चार इंच, और पूरे में तो ये पहले से ही है, जैसे ऊपर से नीचे को जितना रखते हैं, और आगे को मैं ये एक इंच ले रही हूँ। और इस तरह से देखिए अब यहाँ से हम ऐसे नापेंगे और ये ग्यारह इंच में हमने यहाँ पे इस तरह से देखिए निशान जो है वो लगाना है। और यहाँ से भी देखिए ये हमारा जो है साढ़े चार इंच आएगा, क्योंकि बीच में ये हमें चाहिए। तो साढ़े चार इंच में इस तरह से हम ये प्लस का निशान लगा लेंगे और अब इस वाले से ऐसे मिलाएंगे और यहाँ से ऐसे मिलाएंगे। तो इसी तरह से दूसरी साइड भी हमें बनाना है और जो हमारा बैक पार्ट है उसमें भी ऐसे ही निशान लगाने हैं और ऐसे करके फिर हम इसमें जो है प्लेट्स डालेंगे। प्लेट्स डालने से इसमें ना बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग जो है वो आ जाएगी।
तो ये देखिए इसी तरह से मैं इन सब में निशान जो है वो ऐसे ही लगा लूँगी। ये देखिए इस तरह से। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो में फ़र्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। तो ये देखिए इसके दोनों साइड में हमने जो है प्लीट्स जो है वो डाल लिए हैं। और अब यहाँ पे आपकी कुर्ती का जो नेक डिज़ाइन है वो छोटा है ना, तो आप उसको बड़ा भी कर सकते हैं। और अब हमने देखिए यहाँ पे हुक लगानी है ना, तो यहाँ से बीच में हम इसको बिल्कुल पूरा इसका ना देख के ध्यान से जो है आधा करेंगे और फिर कट कर लेंगे और यहाँ पे हम लगाएंगे हुक और आई जहाँ पे हमें बनानी है। और ये वाला मैं फ्रंट पेज में कर रही हूँ, यानी कि फ्रंट पेज में मैं ये इस तरह से कट कर रही हूँ। और यहाँ पर अगर आप जो है नेक डिज़ाइन अगर आपकी कुर्ती का छोटा है तो आप वो भी बढ़ा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी के हिसाब से है कि आपको ब्लाउज़ में बड़ा वाला नेक चाहिए या छोटा चाहिए, तो आप वो भी आसानी से कर सकते हैं। देखिए इस तरह से थोड़ा सा उसको उधेड़ेंगे और इसका जो नेक डिज़ाइन है वो बड़ा भी बन जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से बीच से मैंने कट कर लिया है। तो सबसे पहले मैं आपको प्लीट्स की जो है सिलाई वो दिखाती हूँ कि किस तरह से हम लगाएंगे। ये देखिए ऐसे करके हम इसमें सिलाई लगाएंगे और बिल्कुल पतली नोक की तरह ना इस तरह से इसको ऊपर को हम जो है यहाँ पे निकाल लेंगे। तो और यहाँ पे अब हमें लगानी है गांठ, क्योंकि गांठ बहुत ज़रूरी होती है, नहीं तो हमारी सिलाई जो है वो निकल सकती है। इसलिए यहाँ पे इस तरह से एक गांठ लगा लेंगे, ऐसे इसकी गांठ लगती है। और बिल्कुल ये पक्का हो गया क्योंकि अब ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। तो ऐसे ही सारी प्लेट्स में हमने जो है सिलाइयाँ लगा लेनी है। और ये देखिए इसमें मैंने सब में जो है सिलाइयाँ लगा ली है और मैंने इसका नेक जो डिज़ाइन है ना वो भी थोड़ा सा बड़ा किया है, बैक वाला भी बड़ा किया है और फ्रंट वाला मैंने बड़ा नहीं किया है, फ्रंट वाला तो है मैंने उतना ही रखा है। और बस यहाँ पे हम सिंपल अब जो है पट्टियाँ लगा लेंगे जैसे लगाते हैं ना। देखिए इस तरह से ब्लू कलर जो है ले लीजिएगा आप, मैचिंग कोई भी हो आपके पास तो। तो एक पट्टी जो है वो हमारी आती है इस तरह से अंदर की साइड को, ये देखिए इस तरह से अंदर की साइड को आती है, यहाँ पे तुरपाई आप कर सकते हैं। और जो एक पट्टी है वो हमारी आती है बाहर की साइड को, ये देखिए ऐसे करके। तो इस तरह से हमने ये इसमें लगाने हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने लगा लिया है, बाद में इसमें तुरपाई करेंगे। नीचे से भी हम इसको जो है फोल्ड कर लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और इसमें बस आई और हुक आई जो है ये लगा लेंगे, आप यहाँ जिप भी लगा सकते हो। ये देखिए यहाँ से इस तरह से फोल्ड करके आप सिलाई लगा लीजिए या फिर आप जो है इसमें तुरपाई भी कर सकते हैं। और साड़ी के लिए या लहंगा के लिए आपका जो है ब्लाउज़ बन के तैयार है। और आप अपनी कुर्ती को ना रीयूज़ भी कर सकते हैं इस तरह से। और आपको ये मेरा आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एंड thanks for watching. मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।